Hello students, welcome to my YouTube channel GS study point. चलिए जो ACF के लिए CHEMISTRY की क्लास करें इसको कंटिन्यू करते हैं, जिसमें आज हम जो है कुछ मुख्य टॉपिक को डिस्कस करेंगे। देखिए ये जो है आपके सिलेबस में डायरेक्टली नहीं दिए गए हैं, तो हमें जो है सिलेबस से हटकर भी थोड़ा सा जो है टॉपिक पे डिस्कस करना पड़ेगा जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें जो है आ, आज हम जो है डिस्कस करेंगे। देखिए ये जो हम ये जो टॉपिक हमने जो लिया है ये जो है आपके रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन या केमिकल काइनेटिक्स के अंतर्गत ही आता है और यहाँ से जो है डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो अभी मैंने आप अभी आपको मैं नीचे दिखाऊंगी कि किस तरह से जो है क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें जो है आज हम डिस्कस करेंगे RATE LAW को, ठीक है, MOLECULARITY और एंड ऑर्डर ऑफ रिएक्शन को, और unit of rate constant, reversible और इरिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन। तो इन टॉपिक को जो है डिस्कस हम करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और पहले हम जो है देख लेते हैं कि इसमें से जो है किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे। क्लियर? तो देखिए ये जो है 2016 का जो ACF का पेपर था उसका क्वेश्चन है, जिसमें जो है पूछा गया था कि the unit of rate constant for a zero order reaction. देखिए सिलेबस में तो कहीं भी ये नहीं दिया गया है कि RATE, RATE CONSTANT को पढ़ना है कि जीरो ऑर्डर को पढ़ना, लेकिन हम जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन पढ़ते हैं उसके अंतर्गत जो है हमें ऑर्डर, ऑर्डर्स ऑफ रिएक्शन को भी पढ़ना पड़ता है। ठीक है, तो इस तरह से जो है क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। आगे हम जो जब इस पूरा टॉपिक कवर कर लेंगे तो आप जो है खुद जो है इसका आंसर देने में सक्षम हो जाएंगे। अभी मैं आपको नहीं बताऊंगी, टॉपिक खत्म करने के बाद जो है हम इसको सॉल्व करेंगे और आप भी जो है इसको सॉल्व करने में सक्षम होंगे। ठीक है, दूसरा चीज एक दो और क्वेश्चन आए थे जो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल से जो है आ, क्वेश्चन था कि जो an example of reversible reaction इस मतलब इसमें से जो है रिवर्सिबल रिएक्शन या उत्क्रमणीय अभिक्रिया का जो है उदाहरण कौन सा है, ये हमको यहाँ पे बताना था। सेम क्वेश्चन था कि या थर्मल, ये जो है आपके थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन पूछा गया था। थर्मोडायनेमिक्स में जो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल रिएक्शन जो पढ़ा जाता है उससे ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, तो जैसे जैसे हम टॉपिक आगे बढ़ते जाएंगे तो आप जो है इन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने में सक्षम होंगे। तो चलिए आज का जो है हमारा लेक्चर स्टार्ट करते हैं। और जो है आज आगे बढ़ने से पहले आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर कोई सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए आ, सबसे पहले हमने जो है पिछले दो लेक्चर जो है हमने किया था CHEMISTRY का, तो उसमें मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बताया था केमिकल रिएक्शन का, और उसके बाद जो है हमने रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको देखा था। ठीक है, तो हमने क्या देखा था कि निकाला था हमने कि रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन क्या होता है, रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है। तो हमने सॉल्व किया था कि जो कॉन्सेंट्रेशन है, जो सांद्रता है, उसमें जो परिवर्तन होता है उसी को जो उसमें जो परिवर्तन होता है और वो चेंज जो है कितने टाइम में हो रहा है, ठीक है, उसको ही जो है रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन कहा जाता है, ये बताया था। उसका जो है हमने जो है फॉर्मूला जो है इस तरह से निकाला था कि rate equal plus minus del A और डे डिवाइडेड बाय जो है डेल टी। ये क्यों आया, तो देखिए एक है ए प्लस बी और एक है सी प्लस डी, ये जो है आपका रिएक्टेंट है और ये जो है आपका प्रोडक्ट है। ठीक है, तो हमने बताया था कि रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन वही होता है कि रिएक्टेंट को जो है प्रोडक्ट बनने में कितना समय लग रहा है, इसकी जो जब जो होता है वो क्या होता है, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन। ठीक है, तो जैसे जैसे ये रिएक्टेंट है, ये रिएक्टेंट जैसे जैसे प्रोडक्ट बनता जाएगा तो रिएक्टेंट में क्या होते जाएगी, कमी आते जाएगी, और जो प्रोडक्ट है वो क्या होते जाएगा, बढ़ते जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए जो है हम प्लस और माइनस लगाते हैं। अगर रिएक्टेंट के बेस पे होगा तो हम उसको माइनस लेंगे और अगर प्रोडक्ट पे होगा तो हम उसको जो है प्लस लेंगे। इसके बारे में मैंने जो है आपको पिछले लेक्चर में बताया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जो है चैनल के प्लेलिस्ट पे जाइएगा और वहाँ पे जो है प्लेलिस्ट बना हुआ है ACF ACF करके जो है एक प्लेलिस्ट बना हुआ है CGPSC ACF करके, वहाँ से जो है लेक्चर आपको मिल जाएगा। ठीक है, और देखिए इसको जो है बहुत कम वैल्यू पे निकाला जाता है, इसलिए जो है इसको हम जो है D A by D T भी लिख सकते हैं, plus minus D A by D T. कहीं कहीं पे डी एक्स और डी टी लिखा होता है, ये बस उसकी वैल्यू को हम जो मान लेते हैं वही चीज़ यहाँ पे होती है। ठीक है, तो ये है रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन। अब हम देखते हैं कि रे इसी से जो है बनेगा आपका RATE LAW. तो RATE LAW को देखते हैं, RATE LAW क्या होता है। तो देखिए जो रेट ऑफ रिएक्शन है और जो रिएक्टेंट है उसकी जो सांद्रता के बीच जो संबंध होता है वही क्या होता है, RATE LAW होता है। ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, कितने समय में जो है रिएक्शन हो रहा है और उसमें जो रिएक्टेंट की जो सांद्रता होती है कि वो रिएक्टेंट जो है कितने टाइम में जो है प्रोडक्ट को बना रहा है। ठीक है, तो जो रिएक्टेंट की जो सांद्रता होती है उसके बीच जो संबंध होता है उसी को कहा जाता है RATE LAW. क्लियर है। इसको मैथमेटिकली अगर हम इसको देखते हैं डेफिनेशन, तो इसको हम देख सकते हैं कि the rate of reaction is directly proportional to the Product of concentration of reactant. कैसे, देखिए ये है आपका रिएक्टेंट, ठीक है। अब इस रिएक्टेंट को प्रोडक्ट बनने में, ठीक है, इस जितना ज़्यादा मतलब जो रिएक्टेंट होगा, ठीक है, जितना ज़्यादा रिएक्टेंट का प्रोडक्ट होगा, मतलब इनटू कर लो, ठीक है, जितना ज़्यादा रिएक्टेंट होगा उतना ही ज़्यादा क्या बनेगा, तो उतना ही ज़्यादा प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। और जितना जितना ज़्यादा रिएक्टेंट होगा उतना ही ज़्यादा जो है ये क्या होगा, टाइम लेगा रिएक्शन करने में या रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन निकालने में, जो है रिएक्टेंट के मात्रा पे जो है ये डिपेंड करेगा, ठीक है। आगे देखते हैं <clears throat> इसको हम लिखेंगे कैसे, तो इसको हम जो है इस तरह से लिख सकते हैं कि D T by D D X by D T, मतलब ये हो गया change in reactant, change in concentration और उसको कितना टाइम लगा है, ठीक है। और इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ए, मतलब जो रिएक्टेंट है उसका प्रोडक्ट, ठीक है। तो जितना ज़्यादा रिएक्टेंट होगा उतनी उतना ही टाइम लेगा रिएक्शन करने में। क्लियर है। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं d x by d t. अब इसको जो प्रोपोर्शनल को हटा के हम जो है इक्वल लिख के के लिख सकते हैं। के क्या है यहाँ पे, के होता है कांस्टेंट, ठीक है, के क्या होता है कांस्टेंट, और ए एन बी ये जो है आपका रिएक्टेंट है। तो जहाँ पे के क्या है, RATE CONSTANT है, ठीक है। और इसी को जो है कहा जाता है रेट एक्सप्रेशन। किस तरह से हम जो है इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं या लिख रहे हैं, ये होता है रेट एक्सप्रेशन। इसको जो है एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि ये जो है पी सी एल फाइव है, ठीक है, पी सी एल फाइव है और ये है आपका पी सी एल, ये टूट गया, किसमें प्रोडक्ट बनाया, टूट गया P C L three plus C L two, ठीक है। तो इसको जो है हम इस तरह से लिख सकते हैं पी सी एल फाइव। क्लियर है। आगे देख लेते हैं दूसरा एग्जाम्पल जो है two N O plus O two, ये बना दिया टू एन ओ, ठीक है। तो इसमें जो है हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं d x by d t rate constant, ठीक है, और इसको हम ब्रैकेट में लिखेंगे एन ओ, और ये जो है ये दो क्यों है, तो यहाँ पे जो मोल है, ठीक है, उसको हमने जो है यहाँ पे लिखा है। ये जो है ऑर्डर के फॉर्म में होता है। आगे हम जो है ऑर्डर को जो प्रथम कोटि द्वितीय कोटि है उसको भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो आपको ये चीजें समझ आ जाएगी, ठीक है, क्लियर है। तो इसको हम जो है ऐसे लिख सकते हैं। आगे देख लेते हैं मोलेक्यूलरिटी ऑफ अ रिएक्शन, या इसको कहा जाता है अणुसंख्यक का, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो केमिकल जो रिएक्शन होता है उसमें जो है कितने अणु भाग ले रहे हैं, ठीक है, कितने एटम्स हैं ये जो भाग लेते हैं उसको कहा जाता है मोलेक्यूलरिटी या अणु संख्या। मतलब किसी केमिकल रिएक्शन में भाग लेने वाले जो मॉलिक्यूल या आइटम है उनकी जो संख्या होती है उसको ही कहा जाता है अणुसंख्यता या फिर मोलेक्यूलरिटी, ठीक है। इसमें देख लीजिए, इसको एग्जाम्पल है एन टू प्लस ये जो आपने दिखा हुआ थ्री एच टू, अब इसको बनाया क्या, अमोनिया बना दिया। तो इसमें जो है इसको हम नहीं लेंगे, रिएक्टेंट को लेंगे, जो रिएक्टेंट वाला है तो इसमें जो है इसी ने तो भाग लेके ये बनाया है ना, तो कितने एटम ने भाग लिया है, तो एन का है एक एटम, एक मोल है, और दूसरा है एच का जो है थ्री मॉलिक्यूल ने भाग लिया है। तो एक है जो आपका नाइट्रोजन का एक मॉलिक्यूल और थ्री जो है हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल, तो इसकी जो MOLECULARITY कितनी हो गई, चार, मतलब चार मॉलिक्यूल ने जो है इस रिएक्शन को करने में, इस केमिकल रिएक्शन में जो है भाग लिया है। तो ये होती है अणु संख्यता, ठीक है, या MOLECULARITY. क्लियर। आगे देख लेते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, केमिकल रिएक्शन में जो है MOLECULARITY को भी बांटा गया है कि यूनि यूनिमोलिकुलर है कि बायमोलिकुलर है। तो जितने नंबर आते हैं कि जितने उनके एटम भाग लेते हैं और उनके जो सम होता है, तो टोटल उन्होंने कितना लिया है, ठीक है, वो होता है उस एक लिया है तो वो यूनिमोलिकुलर हो जाएगा, दो लिया है तो बायमोलिकुलर हो जाएगा, तीन लिया है तो ट्राईमोलिकुलर हो जाएगा। तो इस तरह जो है उसको हम बांट सकते हैं मॉलिक्यूलर के नंबर के आधार पे, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है पाँच, एक ही ने, एक मॉलिक्यूल ने लिया है तो इसको हो गया आप यूनिमोलिकुलर, इसमें दो ने लिया है, दो मॉलिक्यूल ने, तो ये हो गया बायमोलिकुलर। आपको जो है क्वेश्चन अगर आपके पूछे जाते हैं इससे संबंधित तो पूछा जा सकता है कि ये जो है कौन सा MOLECULARITY है, इसमें यूनिमोलिकुलर है कि बायमोलिकुलर है कि ट्राईमोलिकुलर है, तो इस तरह पूछा जा सकता है। तो आप जो है सीधे आप देख के बता सकते हैं कि ये कौन सा मॉलिक्यूलर है। बहुत ही इजी है, बस समझने की बात है। आगे देख लेते हैं, जो MOLECULARITY होती है वो जीरो कभी नहीं होगा, इसको आपको ध्यान रखना है। हमेशा जो है नंबर में होते हैं, इंटीजर्स में होते हैं, और कभी भी जो है ये जीरो नहीं होता। क्लियर। अब देख लेते हैं ORDER OF REACTION या अभिक्रिया की कोटि, ये क्या होती है। तो देखिए मॉलिक्यूलर जो है हम ये निकालते हैं कि कितने मॉलिक्यूल ने उसमें भाग लिया है, ठीक है, उसकी टोटल जो नंबर होता है वो होता है MOLECULARITY। लेकिन जब जितने मॉलिक्यूल ने, कितने मॉलिक्यूल ने भाग लिया है उसको जब हम उसके पावर पे लगाते हैं, ठीक है, पावर पे लगाते हैं तो उसको बोला जाता है ऑर्डर, ठीक है, ऑर्डर या कोटि। तो ये जैसे कि आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि मान लो ये कोई रिएक्टेंट है, ठीक है, और ये है आपका कि मॉलिक्यूल है, ठीक है, मतलब ए के इतने मॉलिक्यूल ने इस प्रोडक्ट को बनाने में पार्ट लिया है। तो RATE LAW है या रेट होगा इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अब तो आपको समझ आ गया कि ये क्यों लिखा है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ए जो ये रिएक्टेंट एक हो गया, तो इसमें जो है हमने ले लिया ये एन है, एन मॉलिक्यूल ने जो है यहाँ पे भाग लिया है, और यहाँ पे जो है दूसरे में जो है उसमें भी जो है एम मॉलिक्यूल ने भाग लिया है। तो जो ये पावर जो लगाते हैं हम वो होता है ऑर्डर, और इसी के टोटल सम को बोला जाता है order of reaction या ऑर्डर हम जो टोटल जो सम होता है, तो आपको जो है MOLECULARITY और ऑर्डर जो है समझ आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के हम देख लेते हैं टाइप्स ऑफ ऑर्डर। तो देखिए ये जो है चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो first order, second order, third order और जीरो ऑर्डर। तो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं फर्स्ट ऑर्डर से, उसके बाद जो है पूछा जाता है जीरो ऑर्डर से। तो इसको आपको बस समझना है, बहुत ही इजी है। तो देखिए जो घात जो हम लगाते हैं, जो पावर लगाते हैं ऑर्डर्स में, अभी हमने देखा कि किस तरह से कोटि निकालते हैं। अगर उसमें जो पावर लगाते हैं उसका जो सम होता है अगर वो एक आ जाता है तो वो होता है फर्स्ट ऑर्डर इन रिएक्शन, ठीक है। क्या होता है? फर्स्ट ऑर्डर इन रिएक्शन, मतलब जो पावर का जो सम होता है वो कितना होगा, एक होगा, ठीक है। जैसे कि इसमें जो है एन टू ओ फाइव, तो इसमें जो है केवल एक है, यहाँ का हम देखेंगे केवल एक है, तो इसको हमने लगा लिया एक, ठीक है। तो इस मॉलिक्यूल का पावर जो है यहाँ पे लग जाता है, यही जो होता है आपकी ऑर्डर होते हैं, और एक आया सम तो ये हो गया फर्स्ट ऑर्डर। क्लियर है? आगे देखते हैं, बाकी तो जब आपको नोट्स मिलेगा तो आप इन चीज़ों को पढ़ लीजिएगा, बस यहाँ पे आप समझते चलिएगा, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर में जो है तो जो सम ऑफ पावर है, यहाँ लिखा नहीं है, लिखिएगा कि सम ऑफ पावर जो है कितना आता है, सम ऑफ पावर जो है आता है टू, ठीक है। तो सम ऑफ पावर कितना होता है, टू होता है, तो वो होता है सेकेंड ऑर्डर इन रिएक्शन, मतलब द्वितीय कोटि की अभिक्रिया। क्लियर है? जैसे कि इसमें टू है मॉलिक्यूल, टू मॉलिक्यूल ने भाग लिया तो ये हो गया टू, ठीक है। तो ये होता है आपका सेकेंड ऑर्डर इन रिएक्शन। आगे देखते हैं थर्ड ऑर्डर, तो इसमें भी वही है कि जो सम ऑफ पावर है वो कितना आता है, थ्री आता है, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं, तो देखिए एक है RATE LAW है या रेट है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लगाया के, ये क्यों लगाया था, तो देखिए ये rate is directly proportional to A, ठीक है, और ये बी, क्लियर। तो ये जो रेट हो गया इक्वल के हो गया आपका कांस्टेंट, ए यहाँ पे क्या है, सोडियम है, तो ये हो गया सोडियम, और कितने मॉलिक्यूल हैं, तो ये है आपके टू मॉलिक्यूल, ठीक है। और जो है बी है, बी क्या है, क्लोरीन है, और कितने मॉलिक्यूल हैं, तो वन मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो RATE CONSTANT जो है, RATE CONSTANT रेट कितना आ गया, तो ये हो गया टोटल जो है दो और एक तीन, तो मतलब एन प्लस एम कितना हो गया तीन, तो ये थ्री आ गया, तो ये हो गया आपका third order in reaction. Zero order में, तो जीरो ऑर्डर में जो है सम ऑफ पावर जो है जीरो होता है, ठीक है। तो देखिए तीन तक ही होता है, चार नहीं होता है। तो अगर इससे आगे आता है, मतलब इसका मतलब ये है कि इसके जो कॉन्सेंट्रेशन रेट है उसका कोई भी निर्धारण नहीं कर पाता है, ठीक है। तो ये होता है आपका जीरो ऑर्डर, मतलब उसको सीधे जो है जीरो मान लिया जाता है। तो उसके एग्जाम्पल ये हैं, आप जो है नोट्स में देख लीजिएगा। आगे चलिए देखते हैं UNIT OF RATE REACTION या UNIT OF RATE CONSTANT जो है इसी को कहा जाता है, जिससे आपका क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए फर्स्ट ऑर्डर है तो प्रथम कोटि की जो अभिक्रिया होती है उसमें जो है UNIT OF RATE CONSTANT जो है क्या होगा, तो यहाँ पे देखिएगा रेट होता है, ये क्यों हुआ इसको भी समझ लीजिएगा। जैसे ये रेट है इक्वल जो है इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ये, तो ये जो है कॉन्सेंट्रेशन होता है, ठीक है। आ, इसको हमने पहले भी अभी ऊपर देखा था, तो ये हो गया आपका इक्वल रेट इक्वल के, ये कॉन्सेंट्रेशन होता है। तो जो कॉन्सेंट्रेशन है इसमें जो है वो अगर एक आ जाता है, ठीक है, प्रथम कोटि में जो एक आ जाता है, तो देखिए जब हमने देखा था तो जो कॉन्सेंट्रेशन है उसकी जो यूनिट क्या थी, मोल प्रति लीटर थी, ठीक है, मोल प्रति लीटर थी। इससे पहले के वीडियो में आपको ये चीज़ें क्लियर होगी, ठीक है। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, नहीं तो ये चीज़ें आपको समझ नहीं आएगी। क्लियर। तो कॉन्सेंट्रेशन जो है मोल प्रति लीटर होता है, उसकी यूनिट जो होती है, ठीक है, तो इसीलिए कॉन्सेंट्रेशन को यहाँ पे लिखा गया है मोल प्रति लीटर। क्लियर है। D X by D T, तो ये जो डी एक्स है क्या होता है, चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन होता है, तो यही जो यूनिट क्या है इसकी मोल बाय लीटर, और ये टाइम है तो कितने टाइम लगा है उसको, तो ये है उसको हम शो करते हैं किसमें, सेकेंड में, इक्वल के और मोल बाय लीटर। तो ये जो है यहाँ से ये कट गया तो के हो गया, और ये आया तो क्या हुआ, जैसे कि आप ले लीजिएगा, जैसे हाँ एक तरफ है आपका ये बचा सेकंड इक्वल के, ठीक है। तो अब ये जो है इसको हम जो है अगर डिवाइड में होता है तो हम इसको लिखते हैं सेकंड माइनस वन, इस तरह से ये परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए जो है RATE CONSTANT क्या आया, सेकंड माइनस वन, ठीक है, सेकंड की पावर माइनस वन। आगे देख लेते हैं सेकंड ऑर्डर के लिए, तो रेट, रेट यहाँ पे है के और कॉन्सेंट्रेशन की पावर क्या होती है यहाँ पे दो होती है, तो इसको हमने लिया डी एक्स, क्यों लिया ये आगे हम अभी बता दिया मैंने, डी टी इक्वल के, और ये मोल बाय लीटर क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन की यूनिट मोल बाय लीटर है तो टू, ठीक है। अब ये हो गया यहाँ पे कट, और ये इस तरह से जो है यहाँ पे आ गया, मतलब कैसे आया तो यहाँ पे देखिएगा इस सेकेंड हो गया इक्वल के हो गया, ठीक है, ये हो गया मोल बाय लीटर। अगर हम के को लिखते हैं यहाँ पे लीटर चला जाएगा आपका ऊपर, यहाँ हो जाएगा मोल इंटू सेकेंड। इसको मैथ अगर आपने किया है तो यह इजी से आप इजीली आपको समझ आ जाएगा। के तो ये हो गया लीटर, ठीक है, मोल पावर माइनस वन और सेकेंड पावर माइनस वन। तो इस तरह से जो है ये हो गया सेकेंड ऑर्डर के लिए RATE CONSTANT. आगे देखते हैं तो थर्ड ऑर्डर के लिए है। थर्ड ऑर्डर के लिए क्या होता है, तो थर्ड ऑर्डर के लिए होता है लीटर मोल, लीटर स्क्वायर मोल का पावर माइनस टू और सेकेंड का पावर माइनस वन, ठीक है। जीरो शून्य कोटि के लिए होता है आपका क्या, तो ये होता है के मोल इंटू सेकेंड की पावर माइनस वन और लीटर की पावर माइनस वन। क्लियर है। इसका जो है डायरेक्टली आप जो है याद भी रख सकते हैं। अगर ये चीज़ें समझ गए तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आपको याद रखना है तो ये चार्ट में जो है मैंने बनाया हुआ है, आप जो है इस चार्ट को देख लीजिएगा जब आपको नोट्स मिले, ठीक है। चलिए वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thank you for watching.